अधिकतर हम लोगों को बहस करते सुनते रहते हैं कि आखिर कर्म बड़ा है या भाग्य। सबके अपने अपने तर्क होते हैं। कोई कहता है कि कर्म बड़ा है और कोई कहता है कि भाग्य बड़ा है। वैसे अगर देखा जाए तो दोनों ही पक्ष अपनी अपनी जगह सही होते हैं, लेकिन कितना सही कितना गलत, इस बात का स्पष्टीकरण के लिए हम इस वीडियो को पूरा देखिए और कमेंट करिए कि भाग्य बड़ा है या कर्म बड़ा है। तो आप लोगों ने अपने जीवन में ऐसे कुछ सारे लोगों को देखा होगा जिन्होंने कुछ ऐसे लोग होंगे जो बिना कुछ किए ही जीवन का सारा सुख पा जाते हैं, और दूसरी तरफ ऐसे लोग भी होते हैं जो जीवन भर कड़ी परिश्रम करके भी अभावग्रस्त जीवन जीते रहते हैं। दोस्तों, तो आइए जानते हैं हम कि कैसे कर्म बड़ा है या भाग्य। हम एक कहानी के माध्यम से समझेंगे इस बात को। एक शहर में मोहन और सोहन नाम के दो दोस्त हुआ करते थे। मोहन एक उद्योगपति का बेटा था। उसके पिता की एक फैक्ट्री थी जिससे उनकी खूब कमाई होती थी। मोहन को इस बात का बड़ा घमंड था और वह अपने दोस्तों में हमेशा अपनी अमीरी का राग गाता रहता था, जबकि सोहन के पिता ठेले पर घूम घूम कर चूरन बेचा करते थे। किसी तरह परिवार का गुजारा हो पाता था। इस बात से सोहन का बड़ा परेशान हुआ रहता था। उसके दोस्त भी उसका बहुत मजाक उड़ाया करते थे। मोहन और सोहन के औकात में बड़ा फर्क था, लेकिन दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे, इसलिए दोनों में दोस्ती हो गई थी। उनकी दोस्ती में अमीरी और गरीबी का कोई भी भेदभाव नहीं था, लेकिन फर्क तो फर्क ही होता है। मोहन अमीर होने के कारण कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ता था, जबकि सोहन के पिता पास इतने पैसे नहीं थे कि वह सोहन को कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा पाते, इसलिए सोहन सरकारी स्कूल में पढ़ता था। स्कूल में जाने के बाद सभी मोहल्ले के लड़के पास के ही मैदान में क्रिकेट खेलते जाते और खेल खेल में ही कभी कभी सोहन का मजाक भी उड़ा जाता था कि सोहन भी बड़ा होकर अपने बाप की तरह चूरन बेचेगा। इस मजाक में मोहन की भूमिका कुछ ज्यादा ही रहती थी, क्योंकि वह अमीर था और अमीर द्वारा गरीब का मजाक उड़ाया जाना आम बात है। साहिब, गरीबी बड़ी ही बुरी चीज होती है। इसके कारण इंसान को जिल्लत तो बर्दाश्त करना ही पड़ता है, चाहे दोस्त हो या समाज या फिर रिश्तेदार। इसका एहसास लोग वक्त पड़ने पर दिला ही देते हैं। और अगर सोहन को मजाक मजाक में उसको उसकी गरीबी का एहसास दिला देता, तो ये कोई आश्चर्य की बात नहीं है। मोहन को अपनी अमीरी का बहुत ही घमंड था और वह हमेशा कहता रहता था कि मुझे किस बात की कमी है, मेरा बाप बहुत सारा पैसा कमाता है, मैं अगर कुछ भी ना करूं तब भी मेरा जीवन सुख और चैन से कट जाएगा। पर सोहन तू क्या करेगा, तुझे तो चूरन ही बेचना पड़ेगा। और इसी घमंड में मोहन को आलसी और निकम्मा बना दिया। जबकि सोहन के दिमाग में हमेशा एक ही बात चलता रहता था कि मेरा क्या होगा, मेरे बाप के पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं कोई अच्छी पढ़ाई का कर सकूं या कोई अच्छा व्यापार कर सकूं। साहिब, समय बड़ा बलवान होता है। वक्त बीतता गया, मोहन और सोहन दोनों बड़े हो जाते हैं। मोहन की अमीरी ने उसे अय्याश बना दिया और सोहन की गरीबी ने उसे कर्मठ बना दिया। मोहन अभी भी कुछ नहीं करता था, बाप के पैसे पर अय्याशी करता था और जिंदगी के लुत्फ उठा रहा था। उधर मोहन इधर सोहन अपने करियर के प्रति सीरियस हो गया था कि काम तक की पढ़ाई उसने किसी तरह कर ली, इससे आगे पढ़ने के लिए उसके साथ कुछ सारी समस्याएं थी, क्योंकि उसके पिता अब बूढ़े हो चुके थे, इसलिए सोहन का कमाना अब उसकी मजबूरी बन चुकी थी। उसने कई छोटी मोटी नौकरियां की, पर उसे कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि सुबह से शाम तक ऐसी तैसी करने पर भी महीने में उसे जो तनख्वाह मिलता था वह परिवार चलाने के लिए पर्याप्त नहीं था। एक दिन बैठे बैठे उसके मन में एक विचार आया कि मेरे पिताजी का जो चूरन का व्यापार है, अगर इसी में थोड़ा दिमाग लगाया जाए तो शायद कुछ बात बन जाए। और घर पहुंचकर उसने अपने पिताजी से कहा कि आज हम अपने व्यापार में कुछ परिवर्तन करेंगे। सोहन के दिमाग में एक आइडिया आया जो उसने अपने पिताजी को बताया कि पिताजी, आप बहुत अच्छा चूरन बनाते हैं और लोगों को अपना चूरन पसंद भी आता है, लेकिन आप सिर्फ थोड़ा सा चूरन बनाकर ठेले पर बेचते हैं, सिर्फ दो चार गलियों में। अगर मैं भी आपके साथ लग जाऊं और हमारा पूरा परिवार इसी काम में लग जाए और हम सब मिलकर ज़्यादा से ज़्यादा और अलग अलग ढंग के चूरन बनाकर ज़्यादा लोगों तक बेचें तो हमारी आमदनी और भी अधिक हो सकती है। यह आइडिया उसके पूरी परिवार को पसंद आया और उसका पूरा परिवार इसी काम में लिप्त हो गया।
और अब वे चूरन खुला हुआ बेचकर पैकेट में बेचने लगे। पूरा परिवार मिलकर चूरन बनाने लगे और सोहन उसे साइकिल पर दुकान दुकान बेचने लगा। धीरे धीरे उनका व्यापार बढ़ने लगा। अब सोहन एक मोटरसाइकिल भी खरीद ली और पूरे शहर में सौ से ऊपर दुकानों पर उसका चूरन बिकने लगा, वो भी बंद और प्रीपेड पैकेज में। अब सोहन को यह लगने लगा कि हमारा परिवार अब मार्केट की मांग को पूरा नहीं कर पा रहा है, तो उसने शहर के पास ही एक जमीन खरीदी और एक फैक्ट्री लगा दी और बैंक से लोन लेकर पैकिंग की बड़ी मशीनें लाया और ज़्यादा उत्पादन बिक्री बढ़ाने के लिए स्टाफ भी रख लिया और अपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन भी करा लिया। सोहन ने दिन रात एक कर दी और व्यापार को अन्य दूसरे शहरों तक फैला दिया। वक्त के साथ साथ बिक्री बढ़ती गई। फिर उसने एक और फैक्ट्री खोली, दूसरे शहर में भी लगा दी। इस तरह वह एक दिन एक बड़ा उद्योगपति बन गया। एक दिन अपने ऑफिस में वह बैठा हुआ था, तभी एक आदमी उसके पास नौकरी मांगने के लिए आता है और उसे देखते ही सोहन हैरान रह जाता है कि वह तो मोहन था। सोहन ने मोहन से उसके बारे में पूछा कि आखिर तुम्हारी तो फैक्ट्री है, तुम्हारे पिताजी बहुत अच्छे पैसे वाले हैं, फिर तुम्हें नौकरी की क्या जरूरत पड़ गई? तब मोहन ने अपनी आप बीती सुनाई कि कुछ साल पहले मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई और व्यापार में काफी नुकसान हो गया और मैं भी थोड़ा लापरवाह था, व्यापार को संभाल नहीं पाया और सब कुछ खत्म हो गया। बैंक का लोन तब फैक्ट्री की बैंक ने नीलाम कर दिया। अब मेरे पास सिर्फ एक रहने को घर है और कुछ नहीं। तुम मेरे दोस्त हो, मेरी कुछ मदद करो। सोहन ने मोहन को अपनी कंपनी में नौकरी पर रख लिया। अब सोहन मालिक है और मोहन नौकर। लेकिन ये क्या हुआ? कुछ साल पहले तो मोहन अमीर था और सोहन गरीब। दोस्तों, मोहन को जो भी मिला था वह उसके भाग्य में लिखा था, मिला था, लेकिन उससे कर्म करना बंद कर दिया। एक कहावत है कि सोने के ईंटों से बने महल से अगर एक ईंट प्रतिदिन निकाला निकाल कर बेचा जाए और उससे अय्याशी किया जाए तो एक दिन ऐसा वक्त जरूर आएगा जब एक भी ईंट नहीं बचेगी।
जबकि अगर परिश्रम करके पैसा कमा के प्रतिदिन एक ईंट खरीदा जाए तो एक दिन इतनी ईंटें इकट्ठा हो जाएंगी कि उनसे एक बड़ा महल तैयार किया जा सकता है। गीता में भी भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा है कि इंसान के कर्म ही उसके भाग्य को निर्धारित करते हैं। जो जैसा कर्म करेगा उसे वैसा फल मिलेगा, क्योंकि भगवान ने इंसान की सोच को बिल्कुल स्वतंत्र रखा है। इंसान की सोच उसके कर्म को और उसके कर्म उसके भाग्य को निर्धारित करते हैं। मोहन और सोहन दोनों में क्या फर्क था? मोहन को भाग्य ने दिया तो था, लेकिन कर्म ना करने के कारण एक दिन उसने अपना सब कुछ खो दिया। और सोहन को यही नहीं यही नहीं पता था कि भाग्य भी कोई चीज होती है। उसने तो कर्म को अपने जीवन का हिस्सा बना लिया और एक दिन वही कर्म उसका भाग्य बन जाता है। दोस्तों, अधिकतर लोग भाग्य के भरोसे बैठे रहते हैं कि किसी न किसी दिन मेरा भी भाग्य खुलेगा। उस आदमी की तरह जो दिन प्रतिदिन शंकर भगवान के मंदिर में जाकर घंटा बजाता था और कहता था कि हे भगवान, हे भोलेनाथ, मेरे भाग्य का दरवाजा कब खुलेगा, मेरी लॉटरी कब लगेगी। एक दिन माता पार्वती भोलेनाथ से कहती हैं कि हे प्रभु, आपका ये भक्त प्रतिदिन मंदिर में आकर घंटा बजाता है और अपने भाग्य की दुहाई देता है कि मेरी लॉटरी कब लगेगी, इस पर दया करें प्रभु। इस पर भोलेनाथ कहते हैं कि हे देवी, मैं इसकी मनसा को पूरा तो कर चा, करना चाहता हूं, पर मेरी भी एक मजबूरी है कि जब एक मनुष्य कर्म नहीं करेगा तब तक मैं उसको फल नहीं दे सकता। मेरा ये भक्त अपनी लॉटरी तो निकलवाना चाहता है, पर जब तक वह लॉटरी की टिकट नहीं खरीदेगा तब तक उसकी लॉटरी नहीं निकलेगी। दोस्तों, हम पाना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन उसके बदले में देना कुछ नहीं चाहते हैं। और प्रकृति का एक नियम है कि कुछ पाने के लिए कुछ देना पड़ता है, और हमें जो देना है वह हमारे कर्म है। उन्हीं के माध्यम से हम जो करते हैं उसका फल हमें प्राप्त होता है। अब सवाल यह उठता है कि हमारे मोहल्ले के चौधरी साहब के पास बहुत प्रॉपर्टी है, उनका इतना किराया आता है कि उन्हें कुछ नहीं करना पड़ता, बगैर कुछ किए ही उनका जीवन बहुत ही मजे से कट रहा है। उनके बारे में आप क्या कहेंगे?
तो साहिब, एक बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि चौधरी साहब के पुरखों ने यह प्रॉपर्टी बनाई है जिसका मज़ा चौधरी साहब ले रहे हैं। लेकिन अगर चौधरी साहब कर्म करने में कंजूसी करेंगे तो एक दिन वह भी मोहनलाल बन जाएंगे और कोई कर्मयोगी उनके सामने सोहनलाल की तरह उससे भी अमीर बनकर खड़ा होगा। अंततः ऊपर वाले के यहाँ देर है पर अंधेर नहीं है। जो भी कर्म आप करते हैं उसका फल आपको अवश्य मिलता है। बस फर्क इतना है कि किसी को जल्दी मिल जाता है तो किसी को देर से, लेकिन मिलता सबको है। अच्छे कर्म का अच्छा फल और बुरे कर्म का बुरा फल। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि ये मानो तू अपना कर्म सही तरीके से करता जा, तुझे उसका फल अवश्य मिलेगा। लेकिन कब मिलेगा यह मैं निर्धारित करूंगा। तेरा बस तेरे कर्मों पर है, इसलिए तू अपने कर्मों पर ध्यान दे। उसका फल देना मेरा काम है और मैं अपने हिसाब से तुझे तेरे कर्मों का फल दूंगा, लेकिन तू अपना कर्म करता रहा, इसी में तेरी भलाई है। दोस्तों, जहां तक मैं समझता हूं कि इस वीडियो का मतलब आप समझ गए होंगे कि कर्म ही बड़ा होता है, क्योंकि भाग्य की वजह से जो चीज़ हमें फ्री में मिलता है हम उसकी कद्र नहीं करते, इसलिए एक दिन वह सब हम खो देते हैं। जबकि परिश्रम करके कर्म द्वारा हम जो प्राप्त करते हैं उसकी कीमत हमें पता चलती है, पता होती है और उसे हम संभाल लेते हैं। तो सीधी सी बात है कि कर्म और भाग्य में अगर बात की जाए तो कर्म ही बड़ा है। इसलिए मैं अपना कर्म कर रहा हूं, जो इस वीडियो को मैं बता रहा हूं, आप अपना कर्म करें। इस वीडियो को पूरी तरह से आप शेयर करें और पूरी तरह से अपने दिमाग में रख लें। दोस्तों, मैंने बहुत से मेहनत की है इस वीडियो में। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें, अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें।